जय जिनेन्द्र बंधुओं, मैं रवि जैन गुरुजी आज शनिवार और राहु काल प्रातः नौ बजे से साढ़े दस बजे तक रहेगा। इस बीच में हमें कोई भी नया कार्य आरंभ करने से बचना चाहिए। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले, समय अच्छा है, शांति के साथ व्यतीत करें। क्या करें? दो मोरपंख व्यापार के स्थान पर लगाएं। वृषभ राशि वाले, वाहन तेज ना चलाएं, लंबी दूरी की यात्रा का योग। क्या करें? श्री भक्तांबर जी का अड़तालीसवां काव्य बारह बार पढ़ें। मिथुन राशि वाले, रुके कार्य बन सकते हैं, परिजनों से तालमेल बैठाएं। क्या करें? श्री jain mandir जी या स्थानक में समय व्यतीत करें। कर्क राशि वाले, किसी का विरोध ना करें, सेवकों पर भी क्रोध बिल्कुल ना करें। क्या करें? चांदी के गिलास में पानी भरकर रखें, उसी से पानी पिएं। सिंह राशि वाले, ग्राहकों को नज़रअंदाज ना करें, भावुकता में निर्णय ना लें। क्या करें? गौशाला में यथासंभव दान दें और सेवा करें। कन्या राशि वाले, कल तक निर्णय टालें, शरीर के अनुसार भोजन लें। क्या करें? कुत्ते को रोटी डालें। तुला राशि वाले, स्वास्थ्य का ध्यान रखें, मानसिक तनाव बढ़ सकता है। क्या करें? सेवकों की यथासंभव मदद करें। वृश्चिक राशि वाले, जल्दबाजी ना करें, व्यापार में मधुर व्यवहार रखें। क्या करें? ऐसी आहूसा नमे की एक माला फेरें। धनु राशि वाले, लेन देन में उधारी से बचें, पदोन्नति के अवसर। क्या करें? ज़्यादा से ज़्यादा समय मौन रहें। मकर राशि वाले, व्यापार में तरक्की के चांस, धैर्य को बनाए रखें। क्या करें? सभी परिजन खीर का सेवन करें। कुंभ राशि वाले, बाधा से विचलित ना हो, नए दोस्तों से थोड़ी दूरी बनाएं। क्या करें? ओम ह्रीं श्री चंद्रप्रभु जिनेन्द्राय नमः की एक माला फेरें। मीन राशि वाले, विश्वास को टूटने न दें, पति पत्नी के बीच तनाव ना बढ़ने दें। क्या करें? केसर का तिलक माथे पर लगाएं।
राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में ध्यान रखें, श्री भक्तांबर स्तोत्र का पाँच नंबर का काव्य दृष्टि दोष और आंखों की परेशानी को दूर करने में सहायक सिद्ध होता है। अगर आपके परिवार में किसी भी महिला, पुरुष, बच्चे या बुजुर्ग को आंखों की परेशानी है तो आपको चाहिए कि श्री भक्तामर स्तोत्र का पाँच नंबर का काव्य उन्हें रोजाना सुनाएं और अगर संभव हो तो एक माला फेरें। अगर आप ऐसा डॉक्टरी चिकित्सा के साथ साथ लंबे समय तक करेंगे तो निश्चित रूप से आपको एक बड़ा परिवर्तन दिखाई देगा। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है अनुपम जैन जी ने दादरी उत्तर प्रदेश से। लिखते हैं, गुरुजी जय जिनेंद्र, हमारी भाभी परिवार में मिलकर चलने के लिए तैयार नहीं है। शादी के बाद से ही वह नाराज़ है। किस कारण से नाराज़ है ये हमें अभी पता नहीं लग पाया है, लेकिन उसकी वजह से पूरा घर परेशान है। हम क्या करें? देखिए अनुपम जी, आप दो उपाय करें। एक तो भाभी के कमरे में दो मोरपंख दीवार पर सेलो टेप से चिपका दें और दूसरा, रोजाना घर के सभी सदस्य पारसनाथ स्तोत्र पढ़ें। अगर आप ये दो उपाय करेंगे तो मुझे ऐसा लगता है कि आपकी भाभी की कुंडली में जो केतु की दशा चल रही है, जिसके कारण वह परेशान है, उसका प्रभाव काफ़ी हद तक कम हो जाएगा और निश्चित रूप से आपके घर में शांति का माहौल बनेगा। और इसी के साथ बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो, इसी भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।